हेलो एवरिबरन आपके अपने चैनल हिमाचली नीलम किचन में आपका स्वागत है तो फ्रेंड्स कैसे हैं आई होप सभी अच्छे होंगे तो गर्मी का मौसम आशकल आ गया है और ठंडा ठंडा पीने का कुछ बहुत जादा मन करता है तो आज मैंने बनाया है लेमन पपिता जूस जो हमारी हेल्थ के लिए बहुत यह सूगर वाले पेसेंट के लिए ते बहुत ही जादा benefit Warlड होता है यह अंकों की रोषनी को बड़ाता है और पेट को हमारे साफ रगता है यह जूस जो है हमारे वेट लogg में भी बहुत जादा है तो मैंने किस तरह से यह जूस बि पपीते का जूस बनाने के लिए मैंने ले लिए है एक टोरी भर के पपीता जिसको मैंने छोटे पीसिस में कट कर लिए है अब मैं ले लूँ एक मिक्सर जार सबसे पहले हम पपीते को इसमें डाल देंगे और इसके भीस में अब मैं डालूँगे वन टी स्पून काला नमक और आधा टी स्पून डारी हूं मैं इसमें काली मिर्च और साथ में इसमें डारी हूं मैं दो आइस क्यूप बर्फ के और एक ले लिया है मैंने लेमन इसको मैं कट करके इसका जूस जो है इसमें निचोड दूँगे खटा आप अपनी पसंद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं मैंने इसमें आधा लेमन निचोड़ा है इसमें बहुत रस था तो मैंने आधा ही इसमें निचोड़ा है अब धकल लगा के इसे ग्राइंड कर लेंगे तो मैंने पपिते को ग्राइंड कर लिया है अब मैं इसमें एड़ कर दूँगी पानी एक ग्लास मैंने चिल्ड वाटर लिया है आप चाहे तो इसमें नॉर्मल वाटर एड़ कर सकते हैं मैंने इसको आदा ही एड़ किये हैं अब हम इसे दुबारा से ग्राइंड कर लेंगे तो चलिए रेडी हो चुका है हमारा पपिता लेमन जूस तो हम अब जूस को सर्व कर लेंगे तो मैंने एक ले लिए है जूस के लिए अब इसमें मैं बर्क के तीन स्लाइस डालूंगे और इसके उपर से मैं पोर करूंगी अब जो जूस हमने मिक्सर जार में ग्राइंड किया था मैं इसे जानूंगी नहीं मैं इसी तरह से पल्प के साथ इसे इसमें डाल दूंगे क्युक्त पपिते के बहुत सारे बेनिफिट होते हैं चलिए अब हम इसके उपर रख देंगे एक पुदीने की पत्ती अगर आपको पसंद हो तो रख सकते हैं नहीं तो इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं अगर आपको लेमन पपिते की रेस्पिप संद आएगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए को फ्रेंड्स साथ में जो बेल आइकन कमटने हैं उसे जरूर दबाएए गया ताकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूं उसकी नॉटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके तो चलिए मिलते हैं नेस्ट वीडियो में झाले पता मुझेशन चाले मिल सके जरूर दोलोड़ हैं उसे जरूर करूंत कि जरूर वीडियों वीडियो नेस्ट प्रेंट बाट सबसे पहले हैं जरूर रपको सबसे पहले घूर साथा